हेलो जी, नमस्कार सभी व्यूअर्स को, सबका स्वागत है जी मेरे इस चैनल Harmonium Guru में। तो आज की इस वीडियो में बहुत एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूँ मैं आप सबके साथ। तो जो भी कोई भाई बिगनर है, या हारमोनियम सीखना चाह रहा है या फिर कीबोर्ड सीखना चाह रहा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को मिस मत करना, क्योंकि इसमें मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले मैं यही कहूँगा, अगर किसी भाई ने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो बात ये है कि देखिए, मुझे रोज़ फ़ोन आते हैं कि भैया मुझे शुरुआत करनी है म्यूज़िक की, मेरे पास हारमोनियम नहीं है। तो कोई बोलता है कि मुझे भैया कीबोर्ड सीखना है, शुरुआत करनी है कीबोर्ड सीखने की, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो बहुत सारे लोगों के मन में कुछ बातें हैं। तो आज मेरा इस वीडियो बन, को बनाने का बस ये, यही मकसद है कि आपके मन का जो एक डाउट है कि आपको क्या करना चाहिए, क्या लेना चाहिए सबसे पहले संगीत की शुरुआत करने के लिए, तो मैं आपको ये बताऊंगा आज की इस वीडियो में। देखिए, कोई भी भाई है, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, कोई भी है, जिसको सिंगिंग सीखनी है, ठीक है, मतलब कि गाना सीखना है, सिंगिंग सीखनी है, उसको हारमोनियम लेना पड़ेगा। उसको कीबोर्ड की कोई ज़रूरत नहीं है लेने की, उसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक हारमोनियम की ज़रूरत है, ठीक है। तो दूसरी बात, जो भाई कीबोर्ड सीखना चाह रहा है, क्योंकि ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि कुछ भाई ऐसे हैं जो जिनके पास कीबोर्ड है और कीबोर्ड के बहुत छोटे नंबर हैं, ठीक है, उनको सीखने में उसमें बहुत दिक्कत आ रही है। तो मैं बस मेरा वीडियो ये बनाने का यही मकसद है कि जो भाई कीबोर्ड सीखना चाहते हैं उनको शुरुआती दौर पे हारमोनियम लेना बहुत ज़रूरी है। प्लीज़ अगर कोई भाई बिगनर है जो जिन्होंने कीबोर्ड ले लिया, चलो वो तो एक ले लिया ना उन्होंने, वो अभी कभी उसे फेंक नहीं सकते, वो तो उन्होंने गलती कर दी लेके, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सीख नहीं सकते आप कीबोर्ड पे, अगर आपने कीबोर्ड लिया है तो आप कीबोर्ड सीखना चाहते हो तो आप उसके ऊपर सीख नहीं चाहते, बट इसमें एक रीज़न है। जो बंदा कीबोर्ड सीखना चाहता है उसको स्टार्टिंग में कीबोर्ड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं उसे लेने का। देखिए, मैंने जब स्टार्ट किया था 2014 में अपना म्यूज़िक का, आ, तो मैंने बिगनिंग में मैंने भी यही गलती करी थी। मुझे भी कीबोर्ड बजाने का शौक़ था तो मैंने भी यही गलती करी थी, तो मैंने भी कीबोर्ड ले लिया था। धीरे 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 टाइम पड़ता गया, इस फील्ड में नॉलेज होती गई मुझे।
तो मुझे बाद में हारमोनियम लेना पड़ा। मैंने अपना फिर कीबोर्ड सेल कर दिया, क्योंकि मेरे पास उस टाइम इतने पैसे नहीं थे कि मैं, पहले मैंने दस हज़ार का कीबोर्ड लिया कि फिर एक, फिर से दोबारा छः सात हज़ार उसके ऊपर खर्च करूँ। तो मैंने अपना कीबोर्ड कम दाम में सेल कर दिया और अपना हारमोनियम ले लिया। तो इसीलिए मैं ये नहीं चाहता कि कोई भाई इसी तरह मेरी तरह गलती करे और ऐसे कीबोर्ड के ऊपर शुरुआत के जो सीखना चाहता है, कीबोर्ड सीखना चाहता है शुरुआत में कीबोर्ड पे अपने पैसे बर्बाद करे। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा कि आप सीख नहीं पाओगे कीबोर्ड के ऊपर, आप सीख जाओगे बट बहुत टाइम लगेगा। मान के चलिए अगर आप टाइम दे रहे हो उसे डेली तीन चार घंटे, तो मान के चलिए फिर पॉसिबिलिटी है सीखने की। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आधा घंटा देते हो, कभी बजा लिया कभी नहीं बजाया कीबोर्ड, तो फिर कीबोर्ड लेने का कोई फ़ायदा नहीं। आपको हारमोनियम लेना चाहिए शुरुआती दौर पे। कीबोर्ड पे पैसे वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। कीबोर्ड आप तब लो जब आपको हारमोनियम बजाना आ जाए, काफ़ी नॉलेज हो जाए, फिर ही कीबोर्ड के ऊपर पैसे इन्वेस्ट करने का फ़ायदा है, अदरवाइज़ कोई फ़ायदा नहीं है जो बंदा कीबोर्ड सीखना चाहता है। ठीक है, तो बस मेरा यही मकसद है इस वीडियो को बनाने का कि जो बंदा सिंगिंग सीखना चाहता है या फिर हारमोनियम बजाना सीखना चाहता है तो उसको हारमोनियम बहुत ज़रूरी है। ठीक है, और जो बंदा कीबोर्ड सीखना चाहता है उसको भी कीबोर्ड लेना अभी ज़रूरी नहीं है। कीबोर्ड वो तब ले जब उसे काफ़ी नॉलेज होगी हारमोनियम की, हारमोनियम बजाना आता थोड़ा बहुत और थोड़ी बहुत सुर की नॉलेज हो गई, फिर उसे कीबोर्ड लेने का फ़ायदा। अदरवाइज़ उसको स्टार्टिंग जो बिगनर है उसको कीबोर्ड के ऊपर पैसा इन्वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो पछताएगा, जैसे मैं पछताया अपने टाइम में जब मैंने शुरुआत की थी। तो प्लीज़ मेरा यही सजेशन है। तो मुझे लगा कि मुझे ये बात बतानी चाहिए थी, क्योंकि मुझे डेली फ़ोन आते हैं तो कुछ भाई बोलते हैं कि भाई मेरे पास ये वाला कीबोर्ड है, ये वाला कीबोर्ड है, तो मैं क्या सीख सकता हूँ कीबोर्ड। तो शुरुआती दौर के ऊपर आपको हारमोनियम से ही सीखना पड़ेगा। तो एक बात और बताता हूँ मैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। देखिए, हारमोनियम क्यों लेना चाहिए, इसके पीछे क्या वजह है कि हमें हारमोनियम लेना चाहिए, कीबोर्ड से हम क्यों नहीं सीख पाते। देखिए, शुरुआती दौर के ऊपर आपको कोई भी चीज़ सीखनी है, चाहे आपको गिटार सीखनी है, चाहे हारमोनियम सीखना है, चाहे कीबोर्ड सीखना है, आपको सुर की पहचान होनी ज़रूरी है। सुर की पहचान तभी होगी जब उसके साथ आपकी आवाज़ मैच करेगी। ठीक है, आवाज़ तभी मैच करेगी जब उसके साथ आप टाइम स्पेंड करोगे या फिर उसे उस चीज़ के साथ आप रियाज़ करोगे। तो कीबोर्ड पे तो रियाज़ हो नहीं सकता।
उस रियाज किस बात के लिए नहीं हो सकता? देखिए, हारमोनियम की की हम हारमोनियम को लंबा ले जा सकते हैं, कम से कम पाँच मिनट कंटिन्यूसली बजा सकते हैं, लेकिन जो कीबोर्ड की की है उसे हम एक बार प्रेस करेंगे तो मोस्टली वो दस पंद्रह सेकंड के लिए आवाज़ देगा, फिर उसके बाद बंद हो जाएगा। तो शुरुआती दौर के जब सीखना होता है हमें तो हमें रियाज़ करना होता है, रियाज़ करना होता है तो इसलिए हारमोनियम ज़रूरी है। कीबोर्ड के ऊपर आप रियाज़ नहीं कर सकते। शुरुआती दौर में जो बंदा कीबोर्ड सीखना चाहता है तो उसे कम से कम चार पाँच महीने हारमोनियम के ऊपर प्रैक्टिस करना चाहिए। चार पाँच महीने जब आपकी प्रैक्टिस हो जाए, आपको थोड़ी बहुत नॉलेज हो जाए सुर की, फिर आप कीबोर्ड के ऊपर पैसे खर्च करें। उससे पहले आपको कीबोर्ड के ऊपर पैसे खर्च करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो बस मेरा यही मकसद है इस वीडियो को डालने का, ताकि जो कुछ भाई हैं जिनके मन के अंदर वहम है कि उनको कीबोर्ड लेना चाहिए कि हारमोनियम लेना चाहिए शुरुआती दौर पे, तो आपको हारमोनियम लेना चाहिए। चाहे आप सिंगिंग सीख रहे हो, चाहे कीबोर्ड सीख रहे हो, चाहे कुछ भी सीख रहे हो, आपको पहले शुरुआती दौर में हारमोनियम ज़रूरी है। जब आप सीख जाओ फिर चाहे कुछ भी ले लो। और एक बात और मैं कहूँगा, जब भी आपको कीबोर्ड लेना है, जब आप सीख जाओ, थोड़ा बहुत आपको नॉलेज हो जाए, तो दस हज़ार से ऊपर ऊपर का कीबोर्ड लेना चाहिए। दस हज़ार से नीचे कीबोर्ड लोगे तो वो आपका इट्स नो यूज़, कोई फ़ायदा नहीं उसके ऊपर आपको, उसमें आपको हारमोनियम अच्छा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो प्लीज़ यही कहूँगा मैं, आ, जिस बंदे के पास भी शुरुआती दौर पे ऊपर जो सीखना चाहता है, पहले तो वो हारमोनियम ले, आ, नहीं तो फिर वो कम से कम दस हज़ार से ऊपर का कीबोर्ड ले जिसमें अच्छा हारमोनियम हो, ठीक है। अदरवाइज़ कीबोर्ड लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं बार बार ये कह रहा हूँ क्योंकि मैंने भी ये गलती करी थी जब मैंने शुरुआत की थी, तो मैंने भी एक कीबोर्ड से ही शुरुआत करी थी कि मैं भी कीबोर्ड ही सीखना चाह रहा था, तो मैंने भी ऐसी ही गलती करी। तो मैं यही चाहता हूँ कि कोई भाई मेरी तरह गलती मत करे आ, ऐसे। तो मुझे लगा कि ये बात आपको बहुत बतानी ज़रूरी है, तो इसलिए मैं आपके साथ ये बात शेयर कर रहा हूँ। और तो प्लीज़ आगे से ध्यान रखिएगा, जो कोई भाई पहली बार मेरा इस वीडियो को देख रहा है तो प्लीज़ मेरे जितने भी वीडियो हैं आपको देखे हैं, प्लीज़ इसको शेयर किया जी किया करिए, क्योंकि मे बी कुछ बात ऐसी होती है कोई नहीं बताता, मे बी मैं बता देता हूँ कभी कभार। तो प्लीज़ इस बात को ज़रूर शेयर किया करो ताकि आपका फ़ायदा हो, आपके पैसे बचें और अच्छे से अच्छे सीख सीख सको आप, जल्दी कामयाब हो जाओ, ठीक है। बस यही मैं आशा करता हूँ कि आप अच्छा सीख जाओ, चाहे किसी से भी सीखो, चाहे मेरे से सीखो, या फिर किसी से भी सीखो, उस चीज़ की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं मैं ये चाहता हूँ कि मुझे किसी ने गाइड नहीं किया तो एटलीस्ट मुझे पता है अब, तो मैं किसी को गाइड कर सकूँ।
बस यही मतलब था मेरा इस वीडियो को बनाने का। लास्ट में बस यही कहूँगा, अगर कोई भाई मेरे से क्लासेस लेना चाहता है कीबोर्ड की या फिर हारमोनियम की या फिर सिंगिंग की, तो मैं ऑनलाइन क्लासेस देता हूँ। तो वीडियो की डिस्प्ले में आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्प्ले हो रहा है, इंटरेस्टेड भाई है तो मुझे कांटेक्ट कीजिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अगर कोई दिक्कत हो, कोई बात पूछने का मन हो कभी भी, तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना व्हाट्सएप का नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर सब कुछ दे रखा है। आप मुझे कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं, कभी भी अपने मन का जो भी डाउट है क्लियर कर सकते हैं। मैंने पहले भी कहा था, कोई भी दिक्कत हो शर्माने की कोई ज़रूरत नहीं है, कभी भी कॉल करिए, मैं आपके, आपके लिए हाजिर हूँ, ठीक है। तो बस जी, शुक्रिया जी, धन्यवाद मेरे वीडियो को देखने के लिए और इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you ji.